नमस्कार मैं आचार आशुत उच्टिवारी सर्टिफाइड महावास्तु कंसल्टेंट इंदौर मत्रिप्रदेश दोस्तों आज मैं आपके साथ अपनी जोतिश्की केस स्टेडी शेयर कर रहा हूं समस्या थी एक बच्चे की कि वो कॉंपिटिटिव एक्जामिनेशन की तैयारी करते वक्त अच्छी पर्फॉर्मेंस नहीं दे पा रहा था तो के भी टेक्नीक का पालन करते हुए उसके जन्वपत्री बनाए गई और जन्वपत्री के जब एनलेसिस किया गया तो मालूम चला कि उसकी महादशा वीनस की और अंदरदशा सैटन की है वीनस पड़ाई के भाव में ही बैठा हुआ था और सैटन उसके खुद की परस्नालिटी के बॉक्स में बैठा हुआ था तो जब एनलेसिस किया गया तो पता चला कि इसकी प्रॉब्लम से रिलेटेड फस्ट बॉक्स थर्ड बॉक्स फॉर्थ बॉक्स सिक्स्थ बॉक्स और एट्थ बॉक्स की प्रॉब्लम दिख रहे थी थर्ड बॉक्स परफॉर्फरमेंस का फॉर्थ बॉक्स बढ़ाई का सिक्स्थ बॉक्स कॉंपिटीशन का और एट्थ बॉक्स डर्क तो जब एनलेसिस किया गया तो पता चला कि अगर सैटन को इस्टैब्लिश करते हैं याने अंदर दशा लॉड को फस्ट बॉक्स में टो और वीनस को अगर पढ़ाई के बॉक्स में ही इस्टैब्लिश कर दें तो वीनस 120 डिग्री का एट बॉक्स याने डर वाले बॉक्स पे 120 डिग्री का सपोर्ट दे रहा था बस फिर क्या था कि भी टेक्निक का इस्तेमाल किया गया और सेटन याने उसके दादाजी से कहा गया कि आप इसके गले में गला टॉरस की राशी का है तो गले में एक ब्लैक कलर का थ्रेड बान दीजिए उससे क्या होगा कि थर्ड बॉक्स फोर्थ बॉक्स और सिक्स बॉक्स पर सेटन का एक पॉजिटिव आस्पेक्ट पढ़ना शुरूर हो जाएगा और वीनस जो के परक से संबंदित है क्योंकि बच्चे की प्राबलम क्या थी कि वह रेलिवेंट और इस्टप में फर्क नहीं कर पा रहा था यानि यह दो ट्रेजल का वो सही इस्तेमाल नहीं कर पा रहा था तो वीनस को फोर्थ में स्टैबलिश किया गया उससे कहा गया कि बेटा चैस् तो बच्चे ने कहा कि डर एकदम खतम हो गया है और मैं अब पहले से बहुत अच्छी तरह फोकस्ट वे में एक दक्षिता के साथ पढ़ाई कर पा रहा हूं और सबसे बड़ी वाली बात यह है कि मैं अब यह डिसाइड कर पा रहा हूं कि पढ़ना क्या है और क्या नहीं पढ़ना है क्योंकि समय अब बहुत कम हैं बच्चे की बात सुनकर मुझे बहुत ही खुशी हुई कि हमारे केवी टेक्निक के छोटे-छोटे सरल उपचारों से कितना फर्क पढ़ता है बच्चों और यह मिरकुलस रिजल्ट आप भी ले सकते हैं बस केवी टेक्निक का इस आप सकते हैं